केंद्र सरकार ने बीते तीन अगस्त को laptop, tablet, personal computer, ultra small form factor वाले कंप्यूटर और Server के आयात को सीमित करने के लिए नियम बनाए हैं। इन वस्तुओं की आयात को लेकर वैध लाइसेंस के आधार पर अब अनुमति देने की बात कही गई है। हालांकि कुछ मामलों में इन नियमों से छूट भी है। सरकार के इस फैसले को लेकर लोग तरह-तरह के कयास लगा रहे हैं। सरकार के इस फैसले के पीछे की वजह के बारे में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना राज्य मंत्री Rajeev Chandrasekhar ने जानकारी दी है। एक ट्वीट का जवाब देते हुए Rajeev Chandrasekhar ने कहा है कि भारत डिजिटल उत्पादों जैसे कि Laptop, Server आदि के लिए दुनिया के सबसे तेजी से बढ़ते बाजारों में से एक बन रहा है। भारत और इसके डिजिटल नागरिक आने वाले समय में लाखों डिजिटल प्रोडक्ट का इस्तेमाल करेंगे। देश की इकोनॉमी काफी तेजी से डिजिटलीकरण और क्लाउडीकरण की तरफ बढ़ रही है। डिजिटल इकोनॉमी में वृद्धि से मांग भी बढ़ रही है। Rajeev Chandrasekhar ने आगे बताया कि विश्वसनीय हार्डवेयर और सिस्टम सुनिश्चित करने के साथ आयात पर निर्भरता कम करना और इस श्रेणी के उत्पादों के घरेलू मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाना देना सरकार का उद्देश्य है। इस लाइसेंस का राज नहीं है। इस कदम का उद्देश्य यह सुनिश्चित करना है कि भारत का टेक इकोसिस्टम सिर्फ विश्वसनीय और सत्यापित प्रोडक्ट का ही इस्तेमाल करे। ये प्रोडक्ट आयात किए हुए भी हो सकते हैं या ये स्वदेश निर्मित भी हो सकते हैं। और अब बात दिल्ली।